अस्सलामुअलैकुम, good morning, good afternoon and good evening. आज हम बनाएंगे यूपी स्टाइल यानी मेरे स्टाइल में मटन कोरमा, जो खाने में बहुत ही लजीज और लाजवाब होता है। तो चलिए देखते हैं कि हमें इसे बनाने के लिए किन किन चीज़ की ज़रूरत होती है। हम लेंगे तीन चम्मच भिगोए हुए पोस्त। जब हम पोस्त को भिगो लेते हैं तो वो हमारे अच्छी तरह पिस जाते हैं। इनको हमने छान लिया है। फिर हमने लिया है तीन चम्मच नारियल का बुरादा और तीन चम्मच लिए हैं हमने अपने मगज़ का पेस्ट बना लेंगे। हमने लिए हैं तीन तेज़ पत्ते, चार पाँच लौंग, दो जावित्री, चार पाँच हरी इलायची, तीन दालचीनी के टुकड़े, दो बड़ी इलायची और एक जायफल, जिसको हम क्रश करके बाद में कोरमे में डालेंगे। पाँच हमने अनियन लिए हैं मीडियम साइज़ के, जिन्हें बारीक कट कर लिया है। इनको हम तेल में तलेंगे और तलने के बाद इन्हें पीस लेंगे। फिर हमने लिया है अपना काजू बादाम, जिसको हमने पानी में भिगो रखा था। इसका हमने एक पेस्ट तैयार कर लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। दो चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट और ढाई सौ ग्राम दही। कुकर में हम ऑयल डालेंगे। कोरमे में थोड़ा ऑयल ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। अब हम ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें हम सारी प्याज डाल देंगे जितनी हमने काट कर रख रखी थी, और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। गोल्डन ब्राउन होने पर इन प्याज को हम बाहर निकाल लेंगे। देखिए लगभग हमारी अनियन हो चुकी है। अब हम इनको धीरे धीरे कर कर बाहर निकाल लेते हैं। अनियन बाहर निकालने का ठंडी होने पर हम इसे दही के साथ पीस लेंगे। दही के साथ जब हम पीसते हैं तो हमारी दही भी अच्छी तरह विस्क हो जाती है और हमारे प्याज भी अच्छी तरह पिस जाते हैं। अब हम ऑयल में सारे अपने साबुत मसाले डाल लेंगे। ऑयल हमारा धीमी आंच पर होना चाहिए, वरना हमारे साबुत मसाले जल जाएंगे और गोश्त में अच्छा जायका नहीं आएगा। करीब 500 ग्राम हमारे पास मटन है। मटन को हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह इसको इसमें फ्राई करेंगे। दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इनको एक दो मिनट तक चलाते रहेंगे, जिससे हमारे जो अदरक लहसुन का कच्चापन होता है वो निकल जाए और साबुत मसालों की खुशबू हमारे मटन में आ जाए। तो देखिए हम इसको चलाते रहेंगे, आप भी अच्छी तरह इसको चलाते रहिए। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे अपने पिसे हुए मसाले, एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर और करीब हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच। आप धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच ही डालें या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसको हम चलाएंगे, सारे पिसे हुए मसालों को अच्छी तरह हम चलाएंगे। एक दो मिनट तक हम इसको चलाएंगे जिससे हमारी इसका कच्चापन निकल जाए। उसके बाद हम इसमें अपना पोस्त, नारियल का बुरादा और जो हमने बीज पीसे हैं वो डाल देंगे।
और हमारा जो हमने काजू और बादाम का पेस्ट पीस रखा था वो भी इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह चलाएंगे। इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इसमें एक ग्लास हम पानी डालकर इसको ढककर करीब चार से पाँच सीटी लगने तक इसको पकाएंगे। ये देखिए, हम्म, ये तो हमारे किचन में इसकी पूरी खुशबू फैल चुकी है। हमारे कोरमे में देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। इसको हम धीमी आंच पर भुनाई करेंगे। ऑयल की क्वांटिटी हमारी इतनी ही होनी चाहिए। कुछ लोग ऑयल ज़्यादा खाना भी पसंद करते हैं तो क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन इतनी क्वांटिटी तो मुझे बिल्कुल सही लग रही है। तो देखिए हमारा लगभग हम इसकी भुनाई कर चुके हैं। हमारा जो मटन है ऑलमोस्ट आधा पक चुका है। इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें अपना जो हमने प्याज और दही का पेस्ट बनाया था वो पेस्ट डालकर इसकी थोड़ी देर धीमी आंच पर भुनाई करेंगे और इसे ढककर रख देंगे। सीटी लगा देंगे इसको। एक साइड हम अपना जायफल को कद्दूकस करेंगे क्योंकि हमें इसके पाउडर को डालना है। इसमें इतना जायफल हम कद्दूकस कर लेंगे और इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। ये हम कुकर में डालेंगे लास्ट में क्योंकि गोश्त हमारा लगभग हो चुका है। इसको खुशबू के लिए डाल देंगे इसमें और जब हम इसमें डालेंगे तो इसको ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए, जिससे हमारे इसमें अपने हमारे मसाले की खुशबू आ जाए कोरमे में। आप चाहें तो मटन मसाला पाउडर भी मिलता है मार्केट में, उसका भी यूज़ कर सकते हैं लास्ट में डालने के लिए। देखिए हमारा कोरमा, मटन कोरमा रेडी हो चुका है। आप मुझे इसको बनाकर और ट्राई कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। जल्द ही मैं आपको और नई नई डिशेस के साथ यूपी special zaika में हाज़िर मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़, शब बखैर।